जय श्री कृष्णा दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं नीतीश आनंद जी हैं, उनकी कुंडली का विश्लेषण करूंगा। तो देखिए किस प्रकार कुंडली विश्लेषण करते हैं। तो इनकी जो नेम है, पैलेस है, टाइम ऑफ बर्थ है, वो इस प्रकार है। डेट ऑफ बर्थ है पच्चीस नौ दो उन्नीस सौ नब्बे, place of birth Mumbai, time of birth चार पचपन ए एम। जन्मदिन आता है इनका, जन्म दिवस मंगलवार, तिथि है षष्ठी, पक्ष है शुक्ल पक्ष। इनका जो लग्न है वो है सिंह लग्न, जिसके स्वामी होते हैं सूर्य। और इनके जो चतुर्थेश हैं और भाग्येश जो हैं वो मंगल ग्रह हैं, जो कि दसवें भाव यानी कि कारक भाव में बैठे हुए हैं। दसवें भाव के कारक ग्रह हैं मंगल देवता। चंद्रमा जो हैं वो चौथे भाव के कारक हैं, यानी कि वहाँ इनको दिग्बल प्राप्त होता है, वहाँ पे चंद्रमा उपस्थित हैं। इनकी राशि वृश्चिक है, राशि के स्वामी हो गए मंगल, लगन के स्वामी हो गए सूर्य, पंचम भाव के स्वामी हो गए गुरु, जो कि बारहवें भाव में कर्क राशि में उच्च के होकर बैठे हैं केतु के साथ। तो आइए इनका विश्लेषण करते हैं। इनका जो पाया है वो लोह है, वर्ण इनका ब्राह्मण है, योनि हिरण, गण देव हैं। नक्षत्र इनका है अनुराधा का चौथा चरण, अर्थात इनका ने से नाम होना चाहिए। स्वामी है इनके नक्षत्र के शनि देवता। तो दोस्तों, इनके ऊपर सूर्य देवता, मंगल देवता और शनि देवता का कुछ भावार्थ मिलेगा अवश्य। हर किसी का मुख्य रोल होगा इनके जीवन में। अगर षडबल की बात की जाए तो शुक्र के पास सात है, बुध के पास छः है। भाव बल में पहले भाव, दसवां भाव और तीसरा भाव उनको बल प्राप्त है।
दोस्तों, इन्होंने जो प्रश्न पूछा है कि मेरा विवाह कब होगा, तो नीतीश जी, विवाह के कारक ग्रह अर्थात सप्तम भाव के कारक ग्रह होते हैं शुक्र और बुध, जो कि लग्न में उपस्थित हैं सिंह लग्न के अंदर, और लग्नेश जो हैं वो धन भाव में स्थित हैं, और धन भाव के स्वामी होते हैं बुध, जो कि लग्न में स्थित हैं। अर्थात इसका मतलब यह हुआ कि यह परिवर्तन राजयोग है। तो धन भाव का स्वामी लग्न में उपस्थित होना और लग्न भाव का स्वामी धन भाव में स्थित होना बहुत ही अच्छा योग होता है। लेकिन इनकी युवा अवस्थाएं देखते हैं क्या होती हैं। तो बुध देवता जो हैं, बुध देवता जो हैं वो सिंह राशि में उपस्थित हैं 20 डिग्री 8 कला के साथ, और जो कि क्या है, वृद्ध अवस्था में। ठीक है। सूर्य देवता कन्या राशि में उपस्थित हैं, धन भाव के दूसरे भाव में स्थित हैं, धन भाव में, लेकिन वो क्या है, वो भी वृद्ध अवस्था में है। अर्थात वृद्धावस्था वाले के पास बल नहीं होता है, बल के लिए मेहनत करनी पड़ती है। दूसरी बात करें, आपकी कुंडली में जो योग कारक ग्रह हैं वो हैं सूर्य देवता, मंगल देवता और गुरु। गुरु और मंगल आपके लिए बहुत प्रभावशाली हैं, अच्छी पोजीशन पे बैठे हुए हैं। तो यही आपके जीवन में काफ़ी निर्भर करेगा इन दोनों की क्या क्रियाकलाप रहती है आपकी कुंडली में, आपके जीवन में। तो अभी तक आपकी जो विवाह नहीं हो रहा था, विवाह नहीं हुआ था, इसके पीछे कारण है कि अभी आपकी वृश्चिक राशि है, अंतिम चरण की साढ़े साती चल रही है, और सिंह लग्न और कर्क लग्न के लिए शनिदेव बहुत बड़े मार्केश होते हैं, और उनकी दृष्टि, तीसरी दृष्टि भी आपके सप्तम भाव पर पड़ी हुई है, जिसकी वजह से वो देरी होती है। शनिदेव जहाँ बैठ जाते हैं और जहाँ दृष्टि डालते हैं वहाँ नुकसान करते ही हैं। तो वह उन्होंने क्या किया, देरी की विवाह में, व्यापार में। तो अब ये क्या है कि जाते जाते आपको वृश्चिक राशि को बहुत कुछ दे के जाएंगे, और गुरु भी जब चंद्र राशि के अनुसार प्रथम स्थान में हो या वहाँ से तीसरे स्थान में हो या सातवें स्थान में हो या ग्यारहवें स्थान में हो तो विवाह के योग बन जाते हैं। तो अभी गुरु वृश्चिक राशि के अंदर स्थित हैं तो विवाह के योग बने हुए हैं नवंबर तक, नवंबर 2020 तक शादी के भी योग हैं। और शादी के जो कारक ग्रह हैं वो दोनों कमज़ोर हैं, जिसमें कि शुक्र जो है वो अस्त है, मृत अवस्था में है। मृत अवस्था का मतलब ये है कि शुक्र की जो तत्व है, शुक्र जैसे जल तत्व है और सुंदरता सौंदर्य का प्रतीक है, तो वो आपके शरीर में कमी होगी। तो आपको शुक्र देवता और बुध देवता का उपाय करना चाहिए, इनमें वृद्धि लानी चाहिए ताकि आपके जीवन को सफल बना सकें। धन योग भी आपकी कुंडली में है, अच्छा है। शुक्र और बुध वैसे प्रथम स्थान में है, तो प्रथम स्थान में, प्रथम भाव में यदि कोई भी ग्रह बैठ जाए तो वो अपना स्व शुभत्व ही प्रदान करता है, अपना नीचत्व पापत्व को छोड़ देता है। लेकिन यहाँ पर शुक्र आपके प्रथम भाव में होकर अस्त हैं, मृत हैं, उनकी आपको पूजा करनी है, उनके मंत्रों का जप करना है। जैसे उनका मंत्र है ओम द्रांग द्रींग द्रोंग सह शुक्राय नमः या ओम शुम शुक्राय नमः, या उनका जो वैदिक मंत्र है वो जपना है प्रतिदिन 108 बार कम से कम। और शनिदेव की साढ़े सात अंतिम चरण की है, तो वो अगर बाधा उपस्थित नहीं करें, इसके लिए हमको शनिवार वाले दिन तांबे के लोटे में जल लेकर, काले तिल डालकर, थोड़ी सी शक्कर डालकर और उनको पीपल के वृक्ष में जाके चढ़ाना है। पीपल की तीन उल्टी परिक्रमा करनी है। हो सके तो वहाँ पर आसन बिछाकर तीन माला उनके मंत्र का ओम प्रांग प्रींग प्रोंग सह शनये नमः का जाप करना है। और शनिवार वाले दिन शाम को तेल का दीपक पीपल के वृक्ष की जड़ में जलाना है। और उनके बारह नाम, उनकी पत्नी के बारह नाम प्रातःकाल में उठते के साथ लेने से सभी प्रकार के कलह कलेश जो हैं वो सब दूर हो जाते हैं, तो वो भी आपको लेने चाहिए। अभी आपकी जो महादशा चली हुई है वो शुक्र में, शुक्र की चली हुई है, उसके अंदर प्रत्यंतर दशा गुरु की चली हुई है। तो गुरु आपके लिए शुभ है, शुक्र भी वैसे शुभ हैं लेकिन अस्त हैं। तो आपको शुक्र का इलाज करना होगा, उसको मजबूत करना होगा ताकि आपको प्रेम विवाह अगर आप करना चाहते हैं तो आप अवश्य कर सकते हैं, क्योंकि वृश्चिक राशि वालों को स्पोज के मामले में लकी ही रहते हैं, बहुत अच्छा स्पोज मिलता है। और आपको अभी शुक्र का महादशा चली हुई है, अंतरा भी उनका ही चला हुआ है, तो आपको स्त्रियों का सम्मान करना है, उनकी मदद करनी है, माता पिता की सेवा करनी है ताकि आपका विवाह सुसफल हो सके। ऐसी आपकी कुंडली में कोई ख़राब योग है नहीं जिससे आपको चिंता करने की ज़रूरत है। वैसे भी वृश्चिक राशि वाले भगवान को बहुत प्रिय होते हैं, आपको शुद्ध सात्विक रहना है और धन योग भी है क्योंकि शुक्र बुध का लक्ष्मी नारायण योग बना हुआ है। गुरु उच्च राशि के हैं, मंगल दसवें भाव में कारक हैं, चंद्र मंगल का दृष्टि संबंध है, चंद्रमा भी अपनी चौथे भाव में दिग्बल को प्राप्त है। राहु भी कई तरीके से कई रास्ते देता है पैसे कमाने के, लेकिन अभी साढ़े साती की वजह से सब रुका हुआ है। तो धैर्य रखिए, सब कुछ मिलेगा, बहुत अच्छा मिलेगा। भगवान पर विश्वास रखिए, आस्था बनाए रखिए। इनका जो उपाय बताए हैं उन उपायों को आप करिए तो बहुत अच्छा फल मिलेगा। एक उपाय और बताता हूँ मैं, शुक्र का चींटियों को शुक्रवार को मिठाई, सफ़ेद मिठाई या मिठाई नहीं हो तो शक्कर का डाल सकते हैं शाम के वक्त, तो इस, इससे आपका शुक्र बली हो जाएगा। मंत्रों का जाप करोगे तो और बली हो जाएगा। और हो सके तो सुबह स्नान आदि करते समय स्नान के जल में आंवले का रस डालकर नहाएं तो इससे शुक्र ग्रह बलवान होते हैं। माता लक्ष्मी को शुक्रवार के दिन खीर का भोग लगाने से भी माता लक्ष्मी प्रसन्न होती है, हाथ घर में आती हैं। तो आप इन चीज़ों इन चीज़ों का आप उपयोग कीजिए, फिर देखिए आपका जीवन कैसे सफल होता है। भगवान पर विश्वास रखिए। इसी के साथ मैं विदा लेता हूँ। जय श्री कृष्णा।